हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to ONLINE GYAN BY ANAND। तो मेरे उत्तराखंड के प्यारे साथियों, यूके ट्रिपल एस सी चयन आयोग द्वारा आयोजित आठ भर्तियों पर आपको पता है जिस पर जांच बैठाई हुई थी उस पर फैसला काफ़ी समय से अटका हुआ था। बीते दिन हमारे यूके ट्रिपल एस सी चयन आयोग के वर्तमान अध्यक्ष जी एस मर्तोलिया जी ने इन आठ भर्तियों में से एक सहायक अध्यापक अल्टी वाली परीक्षा को निर्विवादित बताते हुए इस भर्ती को क्लीन चिट दे दी है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हमारे चयनित उम्मीदवारों का, अभ्यर्थियों का नौ से ग्यारह जनवरी दो हज़ार तेईस को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। और बची जो हमारी सात भर्तियाँ हैं जिन पर अभी फैसला नहीं आया है, उस पर आज दोपहर बारह से एक बजे हमारा यूके एस एस सी आयोग प्रेस वार्ता करके इस पर फैसला लेने वाला है। आप लोग को पता है इसमें हमारी वैयक्तिक सहायक, कनिष्ठ सहायक, पुलिस रैंकर्स, वाहन चालक, कर्मशाला अनुदेशक, मत्स्य निरीक्षक एंड पुलिस हेड कांस्टेबल जो पुलिस दूरसंचार विभाग में है वो है। तो इन सात भर्तियों का भविष्य क्या होगा, क्या इनको भी क्लीन चिट मिलेगी या इसमें कुछ रुकेंगे, इस पर आज फैसला आपको दोपहर में मिलेगा। तो आप लोग हमसे जुड़िएगा, आपको लाइव कार्यक्रम हम भी दिखाएंगे। बात करते हैं साथियों, आज हमारा प्रत्येक सरकारी नौकरी करने वाला उत्तराखंड का युवा यहाँ पे इस खबर को देख के आखिरकार चकित है, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं ट्रेजरी के डबल लॉकर में रखी ओएमआर सीट से भी छेड़छाड़ का मामला प्रकरण में आया हुआ है। आपको बता दें साथियों, दो हज़ार अठारह में कनिष्ठ सहायक भर्ती परीक्षा हुई थी। इसमें एक ऐसा मामला सामने पे आया है जांच में साथियों कि इसमें एक जो टॉपर थी अंजू नाम की लड़की, वह ट्रेजरी में ही कार्यरत थी, यानी ट्रेजरी में ही कार्यरत थी। उसने यह कनिष्ठ सहायक की परीक्षा दी और साथियों आपको बता दें ट्रेजरी में रखी इसकी ओएमआर सीट से छेड़छाड़ की गई, डबल लॉकर में रखी ओएमआर सीट से इसकी छेड़छाड़ की गई और इसके साथियों सतासी नंबर बना दिए और इसको कनिष्ठ सहायक दो हज़ार अठारह भर्ती परीक्षा का टॉपर बना दिया। यह मामला तब समझ में आया साथियों जब इस अंजू के सतासी नंबर थे और इसके सेकंड क्रम में जो चयनित अभ्यर्थी था उसके इससे दस या नौ नंबर कम थे। तो अक्सर आपको देखता होगा, आप लोग देखते होंगे जब हमारा यहाँ पे मेरिट लगती है तो फर्स्ट और सेकंड क्रम में जो आते हैं चयनित युवा, उसमें दो से तीन अंक का ही फासला रहता है। तो जब यह मामला आया कि दस अंक का फासला है तो साथियों यहाँ पर जांच होनी बनती थी और जांच हुई तो यह निकल के आया कि इस अंजू नाम की लड़की जो वहीं पर ट्रेजरी विभाग में कार्यरत थी, इसके जो एक्चुअल मार्क्स थे चौबीस थे और इसके मार्क्स को डबल लॉकर तोड़कर साथियों वहां से बढ़ाया गया और इसको कनिष्ठ सहायक दो हज़ार अठारह भर्ती का टॉपर बना दिया था। तो इस तरह का मामला है साथियों। तो हमारा युवा आज सोच रहा है कि यदि डबल लॉकर में ही हमारे ओएमआर सीटों से छेड़छाड़ हो जाती है, नंबर बढ़ जाते हैं, तो कैसे हमारा यूके एस एस सी आयोग द्वारा जो भर्तियां होती हैं वो कैसे सेव है। तो इस पर हमारे यूके एस एस सी चयन आयोग के वर्तमान अध्यक्ष जी एस मर्तोलिया जी का कहना है कि हम नए साल में नए प्रयोग करेंगे और हम अपनी भर्तियों को फिर से यहाँ पे कैलेंडर जारी करेंगे। एंड यह भी कहा उनके द्वारा कि इस तरह की व्यवस्था के लिए हमने सरकार से मांग की हुई है। चलिए इसको पढ़ते हैं। तो डबल लॉकर सबसे ज़्यादा सुरक्षित स्थान है। यदि यहाँ भी ओएमआर सीट से छेड़छाड़ हो गई तो मामला बेहद गंभीर है। कार्रवाई का आग्रह किया है। इस प्रकरण में ट्रेजरी से पूछा गया है कि इस तरह का क्या हुआ। जीएस मर्तोलिया जी ने जो है शासन से यह पत्र लिख के पूछा गया है। देखते हैं आगे इसमें क्या कार्रवाई होगी। बहरहाल आज आपको ब्रेकिंग अपडेट मैं दे आया हूँ कि आज आपको इस पर फैसला मिलेगा। हमारी सात जो काफ़ी समय से भर्तियाँ अटकी हुई हैं उनके फैसले की। तो दोपहर बारह एक बजे मिलते हैं साथियों, आपको बताते हैं कि क्या फैसला हमारा यूके एस इन पर लेता है। आप लोग जुड़े रहेगा हमारे चैनल के साथ। नए हो जुड़ने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड बगल में बेल आइकन करना मत भूलिएगा। Thank you.